और भागे नहीं थे, भटक गए थे।
कहाँ भाग गया था रे?
शिव कुमार बिक्कू अक्षरा सिंह से कहते हैं कि कहीं गया नहीं था दीदी, कहीं भटक गया था। और ये व्यंग्यात्मक रूप में जब शिव कुमार बिक्कू ये जवाब देते हैं तो अक्षरा सिंह हंसने लगती हैं। अनुपमा यादव के ऑफिशियल Facebook पेज से एक फोटो शेयर किया गया है और इस फोटो को शेयर करते हुए कैप्शन में अनुपमा यादव ने लिखा है कि एक शख्स ने बोला कि मैं भटक गया था। अनुपमा यादव और शिव कुमार बिक्कू में एक दूसरे पर तंज किया जा रहा है और ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि अगर अनुपमा यादव के पास पावर स्टार पवन सिंह है तो शिव कुमार बिक्कू भी कम नहीं है, उनके पास भी अक्षरा सिंह का सपोर्ट है। शिव कुमार बिक्कू अपने Instagram स्टोरी पर एक स्टोरी शेयर करते हैं। स्टोरी में वो अक्षरा सिंह के साथ नजर आते हैं और शिव कुमार बिक्कू अक्षरा सिंह से पूछते हैं कि कल का आपको इवेंट कैसा लगा। अक्षरा सिंह कहती हैं कि कल का इवेंट बहुत अच्छा लगा, हम लोग बहुत लंबे समय के बाद काम कर रहे हैं, आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। बीच में तू पता नहीं कहाँ चला गया था। शिव कुमार बिक्कू अक्षरा सिंह से कहते हैं कि कहीं गया नहीं था दीदी, कहीं भटक गया था। और ये व्यंग्यात्मक रूप में जब शिव कुमार बिक्कू ये जवाब देते हैं तो अक्षरा सिंह हंसने लगती हैं। उसके बाद तांडव शुरू होता है। तांडव कहने का मतलब ये कि अगले दिन अनुपमा यादव अपने Facebook पेज पर एक पोस्ट शेयर करती हैं, जिस पोस्ट को आप हमारे स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा कि अनुपमा यादव के ऑफिशियल Facebook पेज से एक फोटो शेयर किया गया है और इस फोटो को शेयर करते हुए कैप्शन में अनुपमा यादव ने लिखा है कि एक शख्स ने बोला कि मैं भटक गया था। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि अनुपमा यादव ये लाइन कहां से लिख रही हैं। आगे हम आपको पढ़कर बताते हैं कि अनुपमा यादव ने क्या कुछ लिखा है। अनुपमा यादव ने लिखा है कि एक शख्स ने बोला कि मैं भटक गया था, अरे पागल भटक तो मैं गई थी, तू तो किसी और पे अटक गया था, जा फिर भी माफ किया। अब आप समझिए ये कितनी बड़ी बात है। ये सिर्फ दो लाइन का कैप्शन नहीं है। अनुपमा यादव अपने कैप्शन के माध्यम से शिव कुमार बिक्कू पर तंज की हैं और तंज करते हुए अनुपमा यादव ने लिखा है कि तुम भटके नहीं थे, तुम तो कहीं अटक गए थे। अनुपमा लिखती हैं आखिरी पंक्ति में कि जा फिर भी मैंने माफ किया। अब आप देख सकते हैं कैसे अनुपमा यादव और शिव कुमार बिक्कू में एक दूसरे पर तंज किया जा रहा है और ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि अगर अनुपमा यादव के पास पावर स्टार पवन सिंह है तो शिव कुमार बिक्कू भी कम नहीं है, उनके पास भी अक्षरा सिंह का सपोर्ट है। आप समझिए इस बात को, शिव कुमार बिक्कू और अनुपमा यादव का ब्रेकअप हो चुका है। ऐसी चर्चा सोशल मीडिया पर है कि ये दोनों एक दूसरे से अलग हो चुके हैं, इनका रिश्ता खराब हो चुका है, दोनों के रास्ते बदल चुके हैं। आ, इससे पहले ये चर्चा था कि दोनों रिलेशनशिप में एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। अक्सर ये दोनों साथ में नजर आते थे, स्टेज शो करते थे।
गाने गाते थे, इनकी जोड़ी बहुत पसंद की जाती थी, लेकिन पिछले कुछ समय से इन दोनों का ब्रेकअप की खबरें आ रही हैं। बताया जा रहा है कि ये दोनों अलग हो चुके हैं, इनका ब्रेकअप हो चुका है। अब ब्रेकअप के बाद से ही अनुपमा यादव ज्यादातर पवन सिंह के साथ नजर आती हैं। पवन सिंह कहीं भी जाते हैं तो साथ में उनको लेकर जाते हैं। लगातार ये दोनों साथ नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं ये चर्चा भी है कि पवन सिंह और अनुपमा यादव का कुछ चल रहा है, ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, सरेआम एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। और ऐसी चर्चाएं तब से ज्यादा है जब से पवन सिंह ने अनुपमा यादव को देसीला गाय बोला था। उसके बाद अभी मंच पर अनुपमा यादव जब पवन सिंह के जन्मदिन में गई थी मुंबई, वहां भी अनुपमा यादव ने बहुत बेबाकी से पवन सिंह को I love you कहा। ये सब देखने के बाद सोशल मीडिया पर जितने लोग हैं ये कहीं ना कहीं आशंका जता रहे, अनुमान लगा रहे हैं कि अब लग रहा है कि पवन सिंह और अनुपमा यादव का कुछ चक्कर चल रहा है। ये देखकर बिक्कू बिक्कू से बर्दाश्त नहीं होता है तो शिव कुमार बिक्कू अब अक्षरा सिंह के पास जाते हैं। अब वो अक्षरा सिंह के साथ लगातार काम कर रहे हैं। आप पिछले दो दिन का स्टेज शो उठाकर देख लीजिए, अक्षरा और बिक्कू साथ में परफॉर्म कर रहे हैं, इधर अनुपमा और पवन सिंह साथ में परफॉर्म कर रहे हैं। और ये देखकर लग रहा है कि ये दोनों एक दूसरे को जलाने के लिए, छुड़ाने के लिए, सबक सिखाने के लिए ऐसा कर रहे हैं कि तुम्हारे पास अगर पवन सिंह का सपोर्ट है, पवन सिंह का हाथ है, तो हम भी किसी से कम नहीं है। देखो मेरे पास भी भोजपुरी इंडस्ट्री की सबसे बड़ी एक्ट्रेस, बिहार की शेरनी अक्षरा सिंह का सपोर्ट है। बाकी आप इस वीडियो के बारे में क्या राय रखते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।